आज हम लोग lecture नमबर 6 देखने जा रहे दिए मोडूल नमबर फोर का तो आई हो पीछे बारे सारे लेग्षर आपके कवर होगे तो यह मोडूल नमबर मोडूल नमबर 4 है लेक्चर नमबर 6 है ठीक है चलिए तो इस टॉपिक में बाबू हम लोग कलासिफिकेशन और प्रोटीन देखने वाले थे जो किस पे बेस्ट हो जो बेस्ट अन मोलेकिलर सेप पर हो ठीक है सेप पर देख लिए थे फाइबरस बला आज हम लोग देखने व उसके वाद टर्शरी था उसके बाद कवाड कौाटरिनर इस्ट्रक्चर ठहते हैं तो मalaur पर ये स्ट्रक्चर क्या होता है जो यहां पर नच नोंच जोड़ता हैहम धायर्याव बनाता है जोड़ा हुआ है ठीक है तो इस तरह से हम बोल सकते हैं कि जो आपका यहां पर अमीनो एसीड को हम लोग जोड़ रहा है तो जो बॉंड बनाता है उसे हम लोग प्राइमिरी इस्ट्रक्चर को डिफाइन करती है तो कोई भी पूछे कि प्राइमिरी इस्ट्रक्चर में कौन सा बॉंडिंग होता है तो बोलेंगे कि पेप्टाइड बॉंड होता है कौन सा बॉंड होता है पेप्टाइड बॉंड होता है तो इच पोली पेप्टाइड इन्हें प्रोटीन हाज अमीनो एसीड लिंक्ड बीथ इच अधर इन्हें स्पेसिफिक सिक्वेंस इस सिक्वेंस ओफ आमीनो एसीड इ exist there are two taps ठीक है जो polypeptide chain होते हैं यह बहुत ही long होते हैं मतलों बहुत ज्यादा chain बहुत ज्यादा long duration में होते हैं polypeptide chain exist करता है वो दो tap में करता है alpha helix में करता है beta pleated sheet में करता है सबसे पहले alpha helix के बारे में देखते हैं नाम सहीं पता चल रहा है कि alpha helix यानि आ सेब का होगा तो इन बीच पोली पेप्टाइड चेंड फॉर्म इंटर्मोलिक्यूलर हैड्रोजन बॉन्ड वाइट ट्विस्टिंग इन्टु राइट हैंडेड हेलिक्स विद दा एनेच ग्रूप ऑफ इच एमिनो आसिड का आसिड रेडियूस हैड्रोजन बॉन्ड या प ध्यान से सुनिएगा इसके बारे में जो बता रहे हैं ओवर्व्यू बता देते हैं पहले कि इसमें जो अल्फा हेलिक्स बैसा सकेंडरिय अस्ट्रक्चर होता है जिसमें अमीनो एसिड चेंड अस्पाइरल फॉर्मेशन में होती है कैसा फॉर्मेशन होती है अस्पाइरल arrange होती है figure देखिएगा ठीक है और figure आप Google पे सर्च मारिएगा तोहाँ पे और clear दीखेगा ठीक है तो alpha helix बैसा secondary structure होता है जिसमें amino acid chain spiral formation में arrange होता है alpha helix right-handed होता है कैसा होता है right-handed जिसको आम लोग clockwise भी बोल सकते है clockwise twist करता है उसके बाद इसमें जो एक amino acid है उसका करवो नाइल ग्रूप hydrogen bond बनाएगा और amino group के साथ जो चार amino acid छोड़के present होता है यह जो present होता है वो bonding के जो hydrogen bonding का pattern होता है वो इस polypeptide plane को इस तरह से pull करता है कि एक curl का structure दे ठीक है जो polypeptide plane को पूल करता है तो यही करल सामने आता है इसमें जो main chain होता है inside present होता है inside present होता है और जो functional group यानि हार group का होता है वो helix से बाहर present होता है किलियर है तो आयोप इसमें alpha helix समझ में आया होगा कि बैसा secondary structure जिसमें amino acid spiral formation हो right handed हो यानि clockwise twist करें ठीक है और इसका जो amino acid का carbonine group जो है hydrogen bond बनाता है amine group के साथ 4 amine acid छोड़के present होता है जब इसमें bonding बनाता है तो hydrogen bonding as plane को ऐसा polypeptide plane को ऐसा push करता है pull करता है कि वो एक curl type में structure देता है ठीक है और जो इसमें main chain होता है जो inside present होता है R group होता है जो helix के बाहर यानि odd side में oriented होता है clear है alpha helix के बारे में तो अब आते हैं beta platter sheet के बारे में देखते हैं तो जो beta platter sheet है has all peptide chain a stretch to nearly maximum extension maximum extension इसका जो stretch होता है बहुत ही जादा होता है and they arrange side by side held together एक दूसरे के side by side रख्या होते हैं with inter molecular hydrogen bonding जैसा silk तो इसको बोलते हैं ध्यान से सुनिएगा कि जो seat like a structure होता है नो form होता है दो और दो segment के polypeptide chain के line up होता है यानि overlap होता है next to each other clear है उसके बाद हम लोग बोल सकते हैं कि इसमें जो hydrogen bonding होता है वह जो carbonile group के दर्वियान होता है hydrogen bonding carbonile group के दर्वियान होता है और R group जो होते हैं वह extend ever और below present होते हैं seat के उपर और नीचे present होते है functional group यानि R group beta seat जो होता है always parallel नहीं होता है parallel भी होता है anti parallel भी होता है silk जो होता है एक silk है जो beta pleated seat का structure है ठीक है example है उसका silk ठीक है आप आते हैं तीसरे नमबर पे अपना tertiary structure के बारे में tertiary structure क्या है तो tertiary structure it represents overall folding of polypeptide chain by hydrogen bond desulfide linkage wonder wall and electro aesthetic form of attraction fibrous and globular protein तो जो tertiary structure है hydrogen bonding हो गई peptide bonding हो गई अब बाकी के जो forces रहेगी न वो जो आपका state of matter में पढ़े थे जैसे वहां पे hydrogen bond हो यहां पे अभी जो देख रहे थे hydrogen bond हो गया peptide bond हो गया अब बाकी के जो भी force है जो आप state of matter में पढ़े थे जैसे sulphide हो गया sulphide linkage हो गया ironic interaction bonder ball हो गया interaction बो सभी के सभी जो है जो दो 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 पोली पेप्टाइड के एक सब्सक्राइब हो गया जैसे हो गया फाइब्रस एंड cutinary structure दो पोली पेप्टाइड के बीच में जो attraction होता है उसे को हम लोग cutinary structure कहते है ठीक है तो cutinary structure में सिधा सिधी बोल दीज monsters के बीच में जो interaction होता है उसीको हम लोग cutinary structure प्रोटीन्स यहां पर क्यों सन पुछा जा सकता है वर्ट इस दी नेचिडेशन आफ प्रोटीन्स तो क्या उते हैं कि when a protein in its native form is subjected to change like change in temperature pH the hydrogen bonds are disturbed due to this globules unfold and helix get uncoiled and protein losses its biological activity it is called denaturation of protein example देखें coagulation of egg white on boiling cutting of milk बहुँ इसको समझाना चाहें तो अगर आप समझ सकते हैं कि कि यहाँ पर आपका और कोटनरी पौर्टीन है ठीक है करनरी पौर्टीन है जिसमें आप या तो heat दे या तो pH change करें ठीक है या तो उसका pH value को change कर दे या heat change कर दे मतलब हीट दे दे तेंपरेचर change कर दे तो क्या होता है वह structure कुछ दूसरे structure में हो जाता है जिसका physical और biological property change हो जाते हैं जैसे आप एग में protein होता है एग को उबालते होंगे तो जो white वाला part होता है solidification हो जाता है जम जाता है अंडाव वालते हैं तो जम जाता है milk से दही बनता है ठीक है तो यह सब process क्या कर लाता है denaturation of proteins क्या कर लाता है जब उसका हम लोग temperature चेंज कर दे या उसका pH चेंज कर दे तो क्या हो जाता है वो change कर देता है अपना physical and biological property इसको हम दूसरे सब्द में बोल सकते हैं दूसरे बाड में बोल सकते हैं अगर लिखना चाहें तो आप लिख भी सकते हैं simple language में simple definition में the process a simple definition हो का ठीक है समझने के लिए the process that change that change the physical the physical and biological biological properties properties of proteins proteins without without affecting affecting the chemical chemical composition केमिकल कंपोजिशन में कोई भी इफेक्ट नहीं आएगा जिसमें ना तो उसे बसा गाइब हो जाएगा ना उसमें जो भी आपका प्रोटीन है वह गाइब हो जाएगा चेमिकल कंपोजिशन कोई चेंज नहीं होगा उसका किस पर effect करेगा biological और physical property चेंज होगा तो उसको हम लोग क्या करते हैं डीनेचुरेशन करते हैं भीने प्रोटीन इस नेटिव फॉर्म इस सब्सक्राइब हो जाते हैं जैसे एक जामपल ले अगर आप और उसका जो बाइलोजिकल और physical होता है वो दोनों चेंज हो जाते हैं जिसे प्रोटी कोगुलेशन और एक वाइट और वाइलिंग करने पर क्या हो जाता है सारे वाइट पार्ट एक जगा हो जाते हैं ठीक है और वह हो जाते हैं कर्डिंग ऑफ मिल्क मिल्क से कर्ड जब बनता है दही बनता है तब जो परपटी चेंज होता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं डी नेचुरेशन और प्रोटीन कहते हैं कोई दिक्कत वाबू चलिए अब हम लोग निकुलिक एसीड के बारे में देखते हैं अब निकुलिक एसीड क्या है तो जो आपका निकुलिक एसीड है वो क्या करता है एक सेकेंड पॉलीमोर्स ऑफ निकुले टायर से हेल्प इन सेंथेसिस और प्रोटीन और ट्रांसपर जेनेटिक ट्रेड हो अवसको हम लोग निकुलिक एसीड बोलते है जिसमें क्या करता है अब के सेंथेसिस ऑफ रोटीन को और जिनेटिक ट्रेड्स को ट्रांसपर करता है जिसमें दो पाठेय एक सब्सक्राइब निकुलिक एसीड है इसका फूल फ्ल्फ़र्म हम लोग Line और यह Female तो दो यह xen पुछा जाता है यहां से निकली साइड क्या है और निकले टैड क्या है ठीक है निकले साइड और निकले टैड के बारे में पुछा जाता है यहां पर इसका दोनों का डी ऑक्सी राइबोस का स्ट्रक्चर है यह राइबोस का स्ट्रक्चर है दोनों का स्ट्रक्चर है बना ल ते होंगे कि जो निकुलिक एसिद है जो दो टाइब का है एक DNA एंड RNA इतना तो पता है चली यह दोनों जो होता है किसका कमपोनेंट्स होता है नाइट्रोजन बेस का होता है नाइट्रोजेन नाइट्रोजेनियस बेस होता है और किसका बेस होता है सुगर होता है सुगर का कम component होता है और किसका होता है फोस्फेट का होता है तो जब जब नाइट्रोजन बेस और सुगर मिलकर नाइट्रोजन बेस और सुगर मिलता है तब निकलेसाइड बनाता है क्या बनाता है निकलेसाइड जो अब ही निकलेसाइड और निकलेसाइड देख रहे थे ने कि निकलेसा फोस्पेट भीद मिला दे तब निकवलेट डाइड बनाता है कि लियुर है तो निकवलेस्वाइड और निकवलेट डाइड में खिलेट होगा तो निकवलेस्वाइड constit लीप के थे फोस्फोरिक ठीक है फोस्फोरिक एसीड मतलब फोस्फेट भी मिला दे फाइब पोजिशन आप सूगर मायोटी दा यूनिट अप टेंड इज कॉल निकुलेटाइड तो नाइट्रोजन बेस और आपका सूगर से मिल के बने तो निकुलेटाइड नाइट्रोजन बेस और एयंड फ्र्रंसिक क्रिक क्रिक गेब डवल ह Except structure वफ डीने ड्यन अब एक ट्र वक्स ट्र्क्टर किस में दिया धा जेंस